स्टूडेंट तो आज नेक्स्ट चैप्टर लेते हैं, चैप्टर नंबर ग्यारह है, कार्य, शक्ति एवं ऊर्जा। कार्य, शक्ति, न्यू सिलेबस में इसमें अब की बार इस एनर्जी को हटा दिया है तो हम कार्य और शक्ति इसमें पढ़ेंगे। तो आज फ़र्स्ट टॉपिक लेते हैं कार्य। कार्य, वर्क किसे कहते हैं? तो हमने पिछली कक्षाओं में पढ़ा है कि कार्य बराबर होता है बल गुणा बल की दिशा में विस्थापन का घटक। तो यहाँ कार्य को अंग्रेजी अक्षर डब्लू से प्रदर्शित किया गया है। इसको कैसे प्रदर्शित करते हैं? डब्लू से। डब्लू बराबर होता है एफ, बल हो गया और विस्थापन का घटक हो गया S cos theta, S cos theta. यानी ये फॉर्मूला जब काम करता है, जैसे यहाँ पर ये कोई ऑब्जेक्ट है, वस्तु है, और आप इस पर एफ बल इधर दिशा में लगा रहे हो और विस्थापन मान लो इधर दिशा में हो रहा है, ये विस्थापन की दिशा है, तो बल और विस्थापन के बीच का ये कोण है थीटा हो, तब किया गया कार्य W बराबर होगा एफ एस कॉस थीटा। क्या होगा? एफ एस कॉस थीटा। तो ये कार्य का व्यापक सूत्र हुआ। अब कहते हैं हम कार्य किसे कहते हैं, तो देखेंगे किसी वस्तु पर बल लगाकर उसको बल की दिशा में विस्थापित करने की क्रिया को कार्य कहते हैं। ये सामान्य परिभाषा है। किसी वस्तु पर बल लगाएँ उसे बल की दिशा में विस्थापित करने की क्रिया कार्य कहलाती है। या यहाँ से लिखें, किसी वस्तु पर आरोपित बल और विस्थापन के घटक का गुणनफल है वो क्या कहलाता है? कार्य कहलाता है। तो यहाँ पर हम सामान्य रूप से W बराबर एफ एस भी पढ़ते हैं, बल गुणा विस्थापन अधिकतम कार्य होता है। तो आप यहाँ से भी देख सकते हो ये क्या है, एफ क्या है, बल। किसी वस्तु पर आरोपित बल और विस्थापन के गुणनफल को हम क्या कहते हैं, कार्य। लेकिन ये कार्य जब भी होता है जब विस्थापन बल की दिशा में हो। तो यहाँ पर कार्य हो गया, किसी वस्तु पर बल लगाकर उसके बल की दिशा में विस्थापित करने की क्रिया को कार्य कह लेते हैं। या बल एवं विस्थापन के घटक का जो गुणनफल है किए गए कार्य के बराबर होता है। अब देखो यहाँ लेते हैं कार्य का एसआई मात्रक। कार्य का एसआई मात्रक क्या है?
तो यहाँ देखते हैं बल का मात्रक न्यूटन और विस्थापन का मात्रक क्या होता है मीटर। तो कार्य का मात्रक हुआ न्यूटन इंटू मीटर, इसको कहते हैं हम जूल। क्या कह सकते हैं? न्यूटन गुणा मीटर यानी जूल। तो कार्य का मात्रक क्या हुआ? न्यूटन मीटर या जूल। अब आती है परिभाषा, एक जूल को परिभाषित कीजिए। डिफाइन वन जूल। एक जूल क्या है? ये कार्य। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर एक जूल कब आएगा? एक जूल किसके बराबर है? ये काम एक न्यूटन हो, यहाँ पर फोर्स और विस्थापन कितना हो? एक मीटर। तो आपका किया गया कार्य कितना हो जाएगा? एक जूल। तो एक जूल क्या हो गया? एक जूल क्या है? एक जूल कब कार्य है? जैसे ये है यहाँ पर, ये व्हील भी लगा सकते हो, इधर बल लगा रहे हो आप और इधर ही विस्थापित हो रही है ये। तो जैसे मान लो हमने एक मीटर, एक न्यूटन का तो यहाँ बल लगाया और इसको एक मीटर ही विस्थापित किया, एस भी एक मीटर है। किसी वस्तु पर क्या करें, एक न्यूटन का बल लगाकर, एक न्यूटन का बल लगाया है इस पर, और इसके बल की दिशा में एक मीटर विस्थापित करने में किया गया कार्य एक जूल होता है। यानी कोई ये वस्तु है, ऑब्जेक्ट है, इस पर एक न्यूटन का बल लगाकर इसको बल की दिशा में एक मीटर विस्थापित करने में जो किया गया कार्य होगा वो क्या होगा? एक जूल होगा। तो एक जूल हमने परिभाषित किया, एक जूल क्या है। अब ये कार्य का सही मात्रक है। एक होता है कार्य का सीजीएस में मात्रक, अन्य मात्रक है अर्ग। तो अर्ग जो होता है वो डाइन इंटू सेंटीमीटर के बराबर होता है। अर्ग डाइन इंटू सेंटीमीटर को हम कहते हैं अर्ग। तो ये अर्ग है। अब यहाँ पर कहा जाए कि एक जूल को अर्ग में बदलो, तो अभी बताया तुम्हें एक जूल किसके बराबर है भाई? एक जूल है एक न्यूटन इंटू एक मीटर। तो अभी बताया है कि ये बल का मात्रक डाइन हो तो एक न्यूटन में जो डायन होते हैं वो दस की घात पाँच डायन होते हैं। कितने डायन? दस की घात पाँच एक न्यूटन में। और एक मीटर में सेंटीमीटर सब जानते हैं दस की घात दो यानी सौ सेंटीमीटर होते हैं। तो ये डायन सेंटीमीटर बन गया। तो दस की घात पाँच और दस की घात दो कितना होता है बताओ? दस की घात सात। डायन गुणा सेंटीमीटर क्या होता है? अर्ग। कितना होता है डायन इंटू सेंटीमीटर किसको कहते हैं? अर्ग। तो एक जूल को हमने किसमें बदल दिया? अर्ग में। तो एक जूल किसके बराबर हुआ? एक जूल किसके बराबर हो गया? दस की घात सात अर्ग के बराबर हो गया। एक जूल में कितने अर्ग होते हैं? दस की घात सात अर्ग होते हैं। तो ये हो गया कार्य। कार्य का ऐसा ही मात्रक जूल। एक जूल को परिभाषित कर दिया हमने। अब एक जूल में कितने अर्ग? दस की घात सात अर्ग। अब देखते हैं कार्य में पहली स्थिति आती है अधिकतम कार्य। अधिकतम कार्य कब होगा? जब बल और विस्थापन एक ही दिशा में होते हैं तो अधिकतम कार्य होता है। जैसे अभी मैंने बताया, यहाँ पर ये कोई वस्तु है और इधर बल लग रहा है इस पर और इधर ही ये विस्थापित हो तो अधिकतम कार्य होगा। क्योंकि ऐसी दिशा में क्या होगा, यहाँ पर जो बल और विस्थापन के बीच का कोण कितना होगा, ज़ीरो डिग्री। और ज़ीरो डिग्री के लिए ये यहाँ कॉस ज़ीरो का मान क्या होता है, अधिकतम होता है। तो यहाँ पर डब्लू मैक्स यानी अधिकतम कार्य जो होगा वो कितना आएगा, F into S cos theta. तो एफ जो भी है एस कॉस थीटा का मान ज़ीरो डिग्री, तो ये आया F into S cos zero का मान कितना होता है, एक। कोस ज़ीरो डिग्री बराबर कितना होता है, एक। कोस ज़ीरो डिग्री बराबर कितना होता है, एक। तो डब्लू मैक्स क्या होता है, मैक्सिमम वर्क क्या होगा, एफ एस। अधिकतम कार्य कितना हो गया, एफ एस। यानी जो अधिकतम कार्य है, डब्लू अधिकतम लिख दो या मैक्सिमम लिख दो, यहाँ कितना होगा, एफ एस।
ये कब होता है? जब बल और विस्थापन एक ही दिशा में हो। जिधर बल लगा रहे हो ना आप, उधर ही वस्तु विस्थापित हो, है ना? तो ये कार्य कैसा होगा? अधिकतम। जैसे ये डस्टर है, आप ये डस्टर है, इधर बल लग रहा है और इधर ही विस्थापित हो रहा है, बल इधर लगाया जा रहा है, इधर ही खिसक रहा है ये, तो यहाँ पर इस स्थिति में कार्य कैसा होगा? अधिकतम कार्य होता है। कैसा कार्य होता है? अधिकतम। दूसरा कंडीशन है न्यूनतम कार्य। न्यूनतम कार्य कैसा होगा? तो देखो यहाँ पर ये कोई वस्तु है, इस पर बल लगा दिया जाए मान लो नीचे की ओर और विस्थापन हो इधर एस, तो बल और विस्थापन के बीच का ये थीटा कोण कितना हुआ? 90 डिग्री। यानी जब बल और विस्थापन एक दूसरे के कैसे हों? परपेंडिकुलर, लंबवत, 90 डिग्री के कोण पर, तब किया गया कार्य कितना आएगा वो देखते हैं। W बराबर क्या होता है? एफ एस कॉस थीटा। तो यहाँ थीटा की जगह कॉस थीटा की जगह कितना लगेगा आप? एफ एस कॉस 90। अब कॉस 90 का मान कितना होता है पता है? कॉस 90 का मान होता है जीरो। अब जीरो का किसी संख्या में गुणा करते हैं तो कार्य कितना आता है? जीरो। तो W minimum यानी न्यूनतम कार्य कितना होता है? जीरो। न्यूनतम कार्य होता है जीरो। ये कब होता है? जब बल और विस्थापन के बीच में कितने डिग्री का कोण हो? 90 डिग्री। जैसे एक कुली है, अपने सिर पर बक्सा लेकर, सिर पर बक्सा रखा है तो वजन उसका जो फोर्स है, गुरुत्वीय भार यानी बल नीचे की ओर लगेगा, और वो कैसे चल रहा है? ऐसे क्षैतिज प्लेटफॉर्म पर, तो वो विस्थापित कैसे है रहा है? ऐसे, और उस पर भार कैसे काम कर रहा है? फोर्स नीचे की ओर। तो ये दोनों में दिशाओं में कितना होगा? यहाँ पर थीटा 90 डिग्री होगा। तीसरा नंबर पे आता है ऋणात्मक कार्य। ऋणात्मक कार्य यानी कार्य नेगेटिव भी हो सकता है। जैसे कोई ये ऑब्जेक्ट है तुम्हारा, यहाँ रखा है और इस पे आपने बल इधर लगाया, फोर्स इधर लगाया, ठीक है, और इसका विस्थापन इधर हो जाए, ऐसे इधर हो रहा है, क्योंकि ऐसे कैसे होगा? देखिए जैसे कोई साइकिल चल रही है, मान लो इधर चल रही है, आप ब्रेक लगा रहे हो तो ब्रेक से फोर्स कैसे लग रहा है? विपरीत दिशा में। भाई साइकिल आगे की ओर चल रही है, आप ब्रेक लगा रहे हैं तो ब्रेक पीछे की ओर लग रहा है, यानी ब्रेक फोर्स लगा रहा है किस पर? रिम पर, टायर पर। तो ये फोर्स विपरीत दिशा में लग रहा है, फिर भी साइकिल आगे चल रही है। तो यहाँ बल और विस्थापन के बीच का कोण कौन सा है? ये थीटा कितना होगा? 180 डिग्री, 180 डिग्री कोण होगा। कितना कोण होगा?
180 डिग्री कोण होगा इसके बीच में। तो कार्य जो होगा W बराबर क्या होगा, एफ एस कॉस 180। तो एफ एस कॉस 180 को कॉस 180 का मान ही रख दो यहाँ पर, कितना होता है, कॉस 180 का मान हो जाएगा माइनस एक, तो ये होगा माइनस एफ एस। तो W बराबर क्या हो गया, माइनस का एफ एस। ये ऋणात्मक कार्य हो गया क्योंकि माइनस आ रहा है इसमें, और ये ऋणात्मक कार्य होता है, ये भी कैसा होता है, अधिकतम होता है लेकिन माइनस का होता है। तो यहाँ इन स्थितियों में कार्य कितना हो सकता है, अधिकतम कार्य कब होता है, जब थीटा बल और विस्थापन यानी एक ही दिशा में हो तो अधिकतम होगा, जब बल और विस्थापन एक दूसरे के लंबवत हों, 90 डिग्री के कोण पर हों, या हम कहें थीटा 90 डिग्री हो तो न्यूनतम कार्य होता है। जब बल और विस्थापन एक दूसरे के विपरीत होते हैं यानी थीटा का मान 180 डिग्री होता है, तब ऋणात्मक कार्य होता है। तब उस पर कैसा कार्य होता है, ऋणात्मक कार्य होता है। ठीक है, तो ये कुछ कार्य के कैसे हैं, कंडीशन है, और ये कार्य का क्या है, सूत्र, ये कार्य का क्या हुआ, मात्रक। आप देखते हैं कार्य के अन्य सूत्र। कार्य किया गया कार्य ऊर्जा के रूप में संचित रहता है, तो कार्य और ऊर्जा को हम एक मानते हैं, तो कार्य के अन्य सूत्र लगाएंगे। तो कार्य के अन्य सूत्र भी होंगे। तो पहला कौन सा था, W बराबर एफ एस कॉस थीटा तो है ही, है ना। तो W बराबर एफ एस, इसको भी लिख लेते हैं यहाँ पर, कॉस थीटा कार्य बराबर होगा स्थिति ऊर्जा ई पी, और ये एम जी एच के भी बराबर होगा। एम वस्तु का द्रव्यमान, जी गुरुत्वीय त्वरण, एच ऊंचाई। जैसे मान लीजिए मैं कोई <clears throat> दो किलोग्राम की वस्तु को ज़मीन से मैंने यहाँ पर पाँच मीटर तक ऊंचा उठाया, जैसे ये दो किलोग्राम का मान लो डस्टर, और पाँच मीटर तक ऊपर उठाया है, तो इसमें जो स्थिति ऊर्जा संचित होगी वो मेरे द्वारा किए गए कार्य के कैसी होगी, बराबर। तो कार्य बराबर होगा एम जी एच, उसमें स्थिति ऊर्जा। कार्य बराबर होता है काइनेटिक एनर्जी, गति ऊर्जा के बराबर भी होता है हाफ एम we square, और किया गया कार्य हाफ के एक्स स्क्वायर के भी बराबर होता है। ये क्या है, ये क्या है, यहाँ पर स्प्रिंग नियतांक है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर कोई स्प्रिंग का एक सिरा फिक्स कर रखा है और हमने इस सिरे के दूसरे सिरे को दबाया यहाँ से, तो ये ये कोई यहाँ ऑब्जेक्ट से इसको इतना दबा दिया, यहाँ था पहले सिरा इसका, और ये इतना क्या कर दिया, इसको संपीड़ित कर दिया, तो ये संपीड़न एक्स है, यानी ये विस्थापन होता है एक तरह का। और, और स्प्रिंग नियतांक जो होता है वो के होता है। तो स्प्रिंग नियतांक है या के क्या है, के बराबर क्या है, स्प्रिंग नियतांक। स्प्रिंग नियतांक है के एक्स, संपीड़न है, कितना इसको दबाया गया है या खींचा गया है, ये मीटर में लगेगा। तो यहाँ है ये W बराबर हाफ एम we square हो गया, द्रव्यमान गुणा वेग का स्क्वायर। तो ये m बराबर क्या है, यहाँ द्रव्यमान को किस अक्षर से दिखाया है, यहाँ m से, यानी वजन 40 किलोग्राम, 50 किलोग्राम, 60 किलोग्राम, ये क्या होते हैं द्रव्यमान। और द्रव्यमान को किलोग्राम में ही लगाना है आपको, तो द्रव्यमान m है, v क्या है यहाँ पर, v वेग है, वेग, अंतिम वेग या वेग। अगर वेग दो दिए हैं तो दो प्रारंभिक वेग को हमने u से दिखा रखा है और अंतिम वेग को हम क्या कहते हैं, v। अगर दो वेग दिए हैं तो गति ऊर्जा का फॉर्मूला यहाँ ये लगेगा half m v square minus U square. गति ऊर्जा में परिवर्तन निकालेंगे फिर भी। तो यहाँ पर F पता ही है आपको क्या है, बल, S क्या है विस्थापन, M क्या है वस्तु का द्रव्यमान हो गया, G गुरुत्वीय त्वरण है, G बराबर क्या है गुरुत्वीय त्वरण है, और इसका मान होता है हमेशा 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ये फिक्स मान होता है G का मान। और अगर किसी में 10 देता है क्वेश्चन में तो वहाँ 10 लगा देंगे, या नहीं देता है तो आप इसको लगा देंगे। तो इस प्रकार ये कार्य की परिभाषा सूत्र हुए। इससे संबंधित क्वेश्चन जो आता है वो न्यूमेरिकल होता है, तो आप इन फॉर्मूला को पहले याद करें। W equal to F S cos theta होता है, W equal to M G H होता है, ये स्थिति ऊर्जा के बराबर है यानी, तो W equal to M G H भी पढ़ेंगे, W equal to half M V square पढ़ेंगे, और W equal to half K X square होगा। तो यहाँ पर ये किया गया कार्य की गणना हम इनसे करेंगे। तो इसमें क्या आता है, न्यूमेरिकल आते हैं इसमें, तो न्यूमेरिकल पोर्शन पर विशेष ध्यान देना है यहाँ पर। तो जैसे मान लीजिए हमने या कोई ले लिया, 50 न्यूटन का बल लगाकर किसी वस्तु को बल की क्रिया रेखा से 60 डिग्री के कोण पर 10 मीटर विस्थापित किया जाता है। विस्थापित हटाया गया, विस्थापित किया जाता है तो किए गए कार्य की गणना कीजिए। किए गए कार्य की क्या करनी है आपको, गणना करनी है। तो आप देखिए यहाँ पर क्या किया गया है, ये क्या कह रहा है, यहाँ क्या दिया गया है, ये कहना चाह रहा है कि 50 न्यूटन का बल, देखो ऐसे 50 न्यूटन का बल है और बल की क्रिया रेखा और विस्थापन के बीच का कोण कितना दिया है, 60 डिग्री का कोण पर कितना विस्थापित किया गया है, 10 मीटर इधर खिसकाया गया है ये इसको। तो वो कह रहा है किए गए कार्य, तो आप इसमें पहले बल छांटो, बल कितना है, एफ बराबर 50 न्यूटन है, ये दे रखा है, और कोण कितना दे रखा है, थीटा 60 डिग्री दे रखा है, और विस्थापन एस बराबर कितना दे रखा है, 10 मीटर दे रखा है। तो अब क्या कह रहा है, कार्य डब्ल्यू बराबर क्या होगा, एफ एस कोस थीटा। तो एफ का मान कितना है 50, एस का मान कितना है 10, और कॉस थीटा कितना है 60 डिग्री। थीटा का वैल्यू कितनी लगा दी मैंने, 60 डिग्री, ये वाली 60 डिग्री लगा दी। तो 50 और ये कितना हो जाएगा 500। कॉस 60 का मान कितना हो गया एक बटे दो। कॉस 60 का मान कितना होता है, cos sixty degree one by two. तो ये दो से कट गया, ये कितना आएगा ढाई सौ जूल। 500 को दो से काटेंगे कितना आएगा उत्तर, ढाई सौ जूल। इस प्रकार ये था तुम्हारा कार्य। किसी वस्तु पर बल लगाकर उसे बल की दिशा में विस्थापित करने की क्रिया को कार्य कहते हैं। ये कार्य का सूत्र हो गया डब्ल्यू बराबर एफ एस कोस थीटा। कार्य का मात्रक आया न्यूटन मीटर या जूल, ये ऐसा ही मात्रक है। और सी जी एस में अर्ग था, एक जूल में दस की घात कितने होते हैं, सात अर्ग होते हैं। और ये कार्य के अन्य सूत्र थे। तो हम इससे इस सूत्रों की सहायता से न्यूमेरिकल निकालेंगे इसका। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।